तो देखो यार, आज एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम हो गया हमारा free fire का अकाउंट में। मैंने कल ही एक्सटेंशन पैक को डाउनलोड किया था और फिर हमारा एक्सटेंशन पैक जो है वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जा रहा है और फिर फिर बार बार हम जो है वो यहाँ पे डाउनलोडिंग में लगा देते हैं, हमारा डाउनलोडिंग भी हो जाता है और फिर जब हम नेक्स्ट डे अपने गेम को चालू करते हैं तो एक्सटेंशन पैक फिर से डाउनलोड करने के लिए बोल देता है। अब ये मेरे साथ तीन चार दिन से ऐसा ही रिपीट हो रहा है, डेली का डेली मैं एक्सटेंशन पैक को डाउनलोड कर रहा हूँ। इससे हमें यही नुकसान हो रहा है कि हमारा डेली का डेली नेट जो है वो ख़त्म हो जा रहा है। आखिर ये प्रॉब्लम कैसे ख़त्म होगा? जो डेली का daily extension pack automatic download होता है, ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है, उसका क्या रीज़न है और उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी का सोल्यूशन बताऊंगा, क्योंकि हो सकता है ये प्रॉब्लम आपके साथ भी आ गया हो और आप उसे ना ठीक करना के लिए प्रोसेस आपको नहीं पता होगा, मतलब ठीक कैसे करते हैं ये प्रोसेस आपको नहीं पता है, तो ये वीडियो के थ्रू आपको प्रोसेस पता चल जाएगा। तो सबसे पहले अभी मैंने आपको जो लाइव प्रूफ दिखाया वो हमारे अकाउंट के साथ ही हो रहा है, तो मैं अपने अकाउंट में ही सेम टू सेम सेटिंग्स करूंगा। सबसे पहले करना क्या है गाइज, आपको अपने फ़ोन का सेटिंग्स में चलना है। तो फ्रेंड्स, हम अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आ गए हैं। इसके बाद यहाँ पे हमें ऐप वाले सेक्शन पे चलना है। ऐप वाले जब सेक्शन पे आप जाओगे, इसके बाद यहाँ पे आपको एक आएगा स्पेशल ऐप एक्सेस का, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको मॉडिफाई सिस्टम सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको free fire को क्लिक करना है और यहाँ पे ये जो allow to modify system setting है इसे आपको ऑन कर देना है। अब इसे ऑन कर दोगे उसके बाद अब आपको एक्सटेंशन पैक डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप अपना free fire में जा करके एक बार एक्सटेंशन पैक को डाउनलोड कर लो, उसके बाद आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर आपके फ़ोन में ये वाले ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो करना क्या है, ऐप मैनेजमेंट पे आपको आना है और यहाँ पे आपको free fire को जो है वो सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको free fire मिल जाएगा और यहाँ पे देख रहे हैं मैनेज नोटिफिकेशन, यहाँ पे ये ऑन होना चाहिए, अलाउ होना चाहिए। परमिशन में भी आपको इसका माइक्रोफोन का और कॉन्टैक्ट का यहाँ पे अलाउ होना चाहिए, तो आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अब हम चलते हैं हम अपने free fire के अकाउंट पे। तो अभी मैंने जो आपको स्टेप्स बताया है, इस स्टेप से अगर आपके फ़ोन में free fire फिर से बार बार अगर आपको डाउनलोडिंग एक्सटेंशन पैक दे रहा है तो आपको एक काम और करना है, अपना फ़ोन का सेटिंग नहीं, आपकी गेम के सेटिंग्स में आना है। इसके बाद कस्टमर सर्विस पे आपको क्लिक करके आना है। और मैंने आपको यहाँ पे टोटल तीन तरीका बताया है और तीनों तरीका में से काफ़ी कमाल का तीनों तरीका है। इसके बाद आपको गेम कंसर्न के ऊपर जाना है। इसके बाद जो है वो आपको एक काम और करना है, यहाँ पे आपको नीचे में सी ऑल आर्टिकल्स भी आएगा और नीचे में आएगा keeps games keeps on downloading extension pack, इसके ऊपर आपको क्लिक करके आना है। यहाँ पे देख लो आपको बताया जा रहा है कि आपको क्या सेटिंग्स करना है। आपको पहले अपना फ़ोन का सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद एप्लीकेशन पे जाना है, free fire पे जाना है और जैसा कि मैंने आपको जो बताया था स्टेप्स, वही स्टेप्स यहाँ पे दिया गया है। तो आप ये सभी स्टेप्स को फॉलो करके जो है वो आपका एक्सटेंशन पैक डाउनलोडिंग का जो इशू आ रहा था वो अपने आप ठीक हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर आप इतना करोगे तो आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो फिलहाल दोस्त इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye.